सागर मणि हाई स्कूल सिरसा हरियाणा में परम पूज्य संत श्री आशाराम जी बापू की कृपा पात्र शिष्या साध्वी सुशीला बहन के सानिध्य में विद्यार्थियों के लिए सत्संग कार्यक्रम का आयोजन किया गया। अपने सत्संग में उन्होंने विद्यार्थियों में उच्च संस्कारों का सिंचन करते हुए बताया कि आजकल की युवा पीढ़ी जो कि टेंशन के कारण डिप्रेशन में जा रही है, उनको अपने मन से नकारात्मक विचारों को पूरी तरह से निकालकर सकारात्मक विचारों व आत्मविश्वास को अपने अंदर भरना चाहिए और अपने समय को बर्बाद ना करते हुए समय का सदुपयोग करना चाहिए और अच्छे कामों में लगाना चाहिए। जिसके बाद आगामी 25 दिसंबर, जिसे आज तुलसी पूजन दिवस के रूप में देश विदेश में मनाया जा रहा है और जिसकी शुरुआत परम पूज्य संत श्री आशाराम जी बापू ने की, इसके बारे में बताकर विद्यालय में तुलसी पूजन के साथ कार्यक्रम का समापन किया गया। इस अवसर पर विद्यालय की प्रिंसिपल वीना पाहुजा तथा शिक्षक गण भी मौजूद रहे।
यदि हमारे जीवन में हम नेगेटिव थॉट्स, नेगेटिव विचारों को, नकारात्मक विचारों को महत्व देंगे तो वो हमारे ऊपर हावी होते जाएंगे। तो हमें हमारे जीवन में किसको महत्व देना है? सकारात्मक विचारों को, पॉजिटिव थॉट्स को। कभी परीक्षा आई तो बच्चे क्या होते हैं, अंदर अंदर डरते हैं, पता नहीं पास होऊंगा फेल होऊंगा, पता नहीं ये प्रश्न याद है कि नहीं है, पेपर में क्या आएगा, कैसे लिखूंगा, होता है कि नहीं? तो आपको अपने अंदर एक आत्मविश्वास को जगाना है। किसको जगाना है? आत्मविश्वास को। कि जब आप पढ़ने बैठो तो भी एक आत्मविश्वास हो कि जो मैं पढ़ूंगा वो मुझे याद होकर ही रहेगा। पेपर के लिए जाओ तो एक आत्मविश्वास के साथ कि आज परीक्षा में मैं सफल होऊंगा ही होऊंगा। खेल के मैदान में उतरो तो भी एक आत्मविश्वास के साथ कि मैं अपना सर्वोत्तम इस खेल को दूंगा, ठीक है ना। या संगीत सीखने जाओ तो भी एक आत्मविश्वास के साथ कि जो भी मेरे अंदर योग्यता है उसके अनुसार उसको और निखारते हुए मैं पूरी लगन के साथ में संगीत को सीखेंगे। समझ में आया? तो यदि आप सकारात्मक विचार रखते हैं अपने मन में, यदि आप आत्मविश्वास के साथ आगे बढ़ते हैं तो आपको सफलता मिलेगी ही, ठीक है ना। और उसके लिए साथ में क्या ज़रूरी है कि आपका जो समय है, अब समय तो हर विद्यार्थी के पास वही 24 घंटे होते हैं ना, होते हैं कि नहीं बोलो? या किसी का दिन 24 घंटे और किसी का 48 घंटे, ऐसा होता है? नहीं होता ना। लेकिन कोई विद्यार्थी कक्षा में प्रथम आता है और कोई फेल हो जाता है।